हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Rohit और आज हम बात करेंगे साइंस ऑफ एयर स्प्रिंग्स की। एयर स्प्रिंग्स इंडियन रेलवे में बहुत ही ज़्यादा यूज़ हो रही हैं और not only in Indian railway, ये आजकल वर्ल्ड ओवर सारे Railways में एयर स्प्रिंग्स का यूज़ हो रहा है। बट एयर स्प्रिंग्स ही क्यों? और जब हम एयर स्प्रिंग की बात करते हैं तो हम किस सस्पेंशन की बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं सेकेंडरी सस्पेंशन की। तो मेरी अर्लियर वीडियोस में आपने देखा होगा सेकेंडरी सस्पेंशन क्या होता है। सेकेंडरी सस्पेंशन बेसिकली वो सस्पेंशन है जो कि आपकी बोल्स्टर और बॉडी के बीच में होता है और आपके बॉडी के बीच में जो आपको सपोर्ट दे रहा है, यानी फ्रेम से जो आपको बॉडी के बीच में सस्पेंशन दे रहा है वो आपका सेकेंडरी सस्पेंशन होता है। और इसके ऊपर हमने काफ़ी डिटेल में बात करी हुई है। लेकिन एयर स्प्रिंग्स का यूज़ क्यों किया गया कॉइल स्प्रिंग की अपेक्षा? तो इसलिए क्योंकि इसका बेटर राइड होता है, इसके अंदर जो आपके सस्पेंशन है वो काफ़ी ईजी होता है, कंफर्ट लेवल अच्छा मिलता है इसमें, और फ्लोर लेवल मेंटेन कर सकते हैं। यानी कि जब गाड़ी में लोड ज़्यादा होता है तो उसका जो फ्लोर होता है वो कई बार नीचे आता है लोड के कारण, जिसे हम आमतौर पर भाषा पर बफर हाइट भी बोलते हैं। और कई बार ये जो अच्छे प्लेटफॉर्म्स है, जहाँ पर लो लाइंग प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर जहाँ पर प्लेटफॉर्म के ऊपर आपका फ्लोरिंग मेंटेन करना होता है, जैसे मेट्रो सिस्टम्स में, तो वहाँ पर हमें फ्लोर को अपने कोच लेवल को फ्लोर लेवल पे हमेशा मेंटेन करना पड़ता है। इसलिए हमेशा उसको लेवल करने के लिए हम एयर स्प्रिंग का यूज़ करते हैं, क्योंकि कॉइल स्प्रिंग अगर लोड पड़ेगा तो वो अपने हिसाब से डिफ्लेक्शन दे देती है। मतलब के एक्स का डिफ्लेक्शन जैसे हमने देखा है, तो जैसे ही ज़्यादा फोर्स बढ़ेगा तो आपका डिफ्लेक्शन भी उसी अनुरूप बढ़ता है, एक लीनियर आपका कर्व रहता है। तो इसलिए जो फ्लोर लेवल मेंटेन नहीं हो पाता, हम इसलिए यहाँ पर एयर स्प्रिंग का यूज़ करते हैं। लेकिन एयर स्प्रिंग्स में अब जब यूज़ कर लिया तो हमारे पास आमतौर पर दिक्कतें क्या आती हैं? जैसे ही जैसे हमने एयर स्प्रिंग्स में देखा तो सबसे बड़ा एक जो इशू आता है वो हमने कॉइल स्प्रिंग को एयर स्प्रिंग में किया है। अब आप देख सकते हैं जो हम जिस कॉइल स्प्रिंग को हमने चेंज किया वो एक बहुत फ्लेक्सी कॉइल स्प्रिंग होती है, मतलब कि काफ़ी बड़ी होती है, काफ़ी हाइट में लंबी होती है वो। तो इसके कारण इसमें Lateral Deflection भी हमें काफ़ी अच्छा मिल सकता था। Lateral Deflection का मतलब है अपने एक्सिस के अराउंड में लेटरल ट्विस्ट की इसमें काफ़ी अच्छी गुंजाइश थी। अब एयर स्प्रिंग डालने के बाद ये Lateral Deflection की हमें ज़रूरत पड़ सकती है, तो उसका प्रोविज़न हमें देखना पड़ेगा कि एयर स्प्रिंग्स में कैसे दिया गया है। तो इसलिए एयर स्प्रिंग्स का प्रयोग जब शुरुआती दिनों में शिनकैनसेन और काफ़ी हाई स्पीड रेल्स में किया गया तो इंजीनियर्स के लिए एक बड़ा इशू था कि एयर स्प्रिंग्स को हम कैसे Lateral Deflection के लिए यूज़ कर पाएँ। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तब हो जाता है जब हाई स्पीड में गाड़ी कर्व नेगोशिएट कर रही होती है। आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं कि Lateral Deflection किस टाइप से आपको दिख रहा है कि यहाँ पर ये थोड़ी बहुत स्प्रिंग्स अपने आप को शिफ्ट कर लेती हैं, और ये वेरी कॉमन फिनोमिनन है। ओल्ड फिएट की, अब जो जो फिएट की ओरिजिनल ड्राइंग्स हैं या जो बोगी थी उसमें आप देखिए फ्लेक्सी कॉइल स्प्रिंग है, यहाँ पर कॉइल स्प्रिंग होने के कारण ये आपको Lateral Deflection दे सकती थी। लेकिन जब हाई स्पीड में हम जाते हैं तो हमें इस टाइप का Lateral Deflection मिलता नहीं है। तो हमने वहाँ पर एक जो इंपॉर्टेंस ऑफ एयर स्प्रिंग की है वो हमें यहाँ पर समझ में आएगी कि एग्जाम्पल के लिए फ़र्ज़ करिए कि आपकी दो एयर स्प्रिंग आपने रखी हुई हैं और ये दोनों एयर स्प्रिंग का आप मान लीजिए सेंटर एक्सेस सेंटर यहाँ है और आपका बोगी फ्रेम भी कुछ इसी एक्सेस सेंटर पे अभी भी टिका हुआ है, या, यानी बोगी फ्रेम का एक्सेस सेंटर और ये एक्सेस सेंटर दोनों अभी मैच कर रहे हैं। या व्हील है तो यहाँ पर कहीं आपका बोगी फ्रेम आ रहा होगा, मान लेते हैं। लेकिन जब गाड़ी कर्व में जाती है, कर्व में मतलब जब गाड़ी कर्व में टर्न आती है तो बॉडी जो होती है ड्यू टू सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस बाहर की तरफ मूव करने लगती है, और क्योंकि बोगी हमेशा ट्रैक पे अलाइन करने लगती है तो बोगी हमेशा ट्रैक के सेंटर को मैच करती है, तो बोल्स्टर जो बॉडी के साथ का पार्ट है वो इधर की तरफ शिफ्ट करने लगता है। तो ऐसा नूर उसमें आपका ये देख सकते हैं कि इसका सेंटर शिफ्ट हो जाएगा, तो जो आपका बोल्स्टर है वो हो सकता है इधर की तरफ शिफ्ट हो जाए। तो जब बोल्स्टर इधर की तरफ शिफ्ट होता है तो इसका सेंटर आपके फ्रेम के सेंटर से ड्रिफ्ट हो जाता है। इसे हम Lateral Deflection की परिभाषा बोलते हैं और हमें इसकी स्टिफनेस की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है। अब ये ज़्यादा हो गया मतलब कि अगर काफ़ी ज़्यादा हुआ तो ये बॉडी मतलब जो फ्रेम है उसके जो आपका कोच बॉडी है वो बोगी फ्रेम के रिफ्लेक्स में काफ़ी ज़्यादा शिफ्ट हो जाएगा और ये काफ़ी डेंजरस होता है। इससे एक तो आपका राइड इंडेक्स काफ़ी पुअर हो जाता है क्योंकि इसमें एक रिस्ट्रिक्टर लगाते हैं जिससे कि ये ज़्यादा बाहर ना हो जाए और एक्सीडेंट का कोई कारण ना बने। तो इसलिए क्या होगा कि आप ये मान लीजिए ये अगर बोल्स्टर है मेरा और बोल्स्टर का सेंटर आप हम कई बार इसको बोलते हैं ट्रैक्शन सेंटर रहता है, तो जिस फ्रेम में बैठाया जाता है उसमें हम एक रिस्ट्रिक्टर लगा देते हैं। यहाँ पर रिस्ट्रिक्टर मतलब एक पैड रहते हैं, रबर पैड, जैसे हम लेटरल बम्प स्टॉप भी बोलते हैं। तो ये क्या होगा, अगर ज़्यादा ड्रिफ्ट हुआ तो ये रिस्ट्रिक्टर पर लॉक हो जाएगा और जैसे ही रिस्ट्रिक्टर पर लॉक हुआ तो इससे ज़्यादा तो जा नहीं पाएगा ये। तो ये क्या करेगा, फ्रेम को अपने साथ पुश करने की कोशिश करेगा और जब ये इस टाइप की सिचुएशन क्रिएट होती है कर्व में ज़्यादा तो आपका राइड इंडेक्स पुअर हो जाता है क्योंकि यहाँ पर कोई भी कुशनिंग इफेक्ट अब रहेगा नहीं, क्योंकि ये मेटल टू मेटल यहाँ पर कॉन्टैक्ट हो जाएगा या फिर यहाँ पर ये रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। इस चीज़ को लॉक करने के लिए आपके पास एक अच्छा ऑप्शन ये है कि या तो आपकी रेजिस्टेंस बाई एयर स्प्रिंग अगर हम बढ़ा दें Lateral Deflection के लिए, तो हम कोशिश करें कि ये जो सेंटर पिवट है ये इस रिस्ट्रिक्टर को हिट नहीं करे लिटरली, तो ये जो गैप है वो कम तो होगा पर पूरा ख़त्म ना हो। तो ये जब यहाँ पर ड्रिफ्ट करे तो हम चाहेंगे कि एयर स्प्रिंग भी इसको यहाँ की तरफ पुश करे, मतलब रिस्ट्रिक्शन दे, यानी रेजिस्टेंस क्रिएट करे। इस चीज़ के लिए हम क्या करते हैं, वेरिएबल कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं एयर स्प्रिंग्स में, यानी कि जब स्ट्रेट ट्रैक पे है तो देखिए थोड़े बहुत स्मॉल डिफ्लेक्शन के लिए एयर स्प्रिंग में लेटरल फोर्सेज लीनियर प्रोपोर्शनेटली बढ़ रही हैं, लेकिन जैसे ही लार्ज डिस्प्लेसमेंट होता है, जैसे हम कर्व की बात कर रहे हैं, तो इसका रेजिस्टेंस बढ़ाता जाता है, जिसके कारण क्या होता है, रेजिस्टिव फोर्सेज बढ़ती हैं, तो ये आमतौर पे जो कोच बॉडी शिफ्ट होना चाह रही है वो उतनी ज़्यादा हो नहीं पाती। अब ये अचीव कैसे होगा, क्योंकि इसके अंदर तो एयर भरी हुई है, एयर भरी होने के कारण इस स्टेज को हम अचीव कैसे करेंगे। आप देख सकते हैं इस टाइप की हम जो चीज़ बात करने की कोशिश कर रहे थे कि आप देखिए टॉप जो है वो काफ़ी ड्रिफ्ट हो गया है सेंटर के अपेक्षा, यानी कि हम कह ये रहे हैं कि अगर एयर स्प्रिंग मेरी इस टाइप से है और जिसका टॉप ऊपर यहाँ पर हमने बैठा रखा है और यहाँ पर वो प्लेस्ड है, तो यानी जब ड्रिफ्टिंग होगी तो एयर स्प्रिंग कुछ इस टाइप से इसका जो टॉप है वो इधर की तरफ ड्रिफ्ट हो जाएगा और एयर स्प्रिंग आपकी थोड़ी ऐसे इस टाइप से ड्रिफ्ट होगी। अब इसके अंदर क्या होता है, दो चीज़ें प्रॉब्लम हो जाती हैं। कई बार इस एरिया में काफ़ी स्ट्रेस क्रिएट होता है, जो इसका ऊपर का कर्व पोर्शन जहाँ पर ये ज्वाइन हो रहा है एयर स्प्रिंग का बेलो, और जब यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रेस क्रिएट होता है तो यहाँ पर लीकेजेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए आपने आमतौर पर सुना होगा कि एयर स्प्रिंग में लीकेजेस हो गए। लेकिन इस अवस्था को सॉल्व करने के लिए जनरली जापान में जब हाई स्पीड का, जब हाई स्पीड्स आई तो उनने इस पर सॉल्व करने के लिए क्या किया, इसके ऊपर का टॉप को फ्लैट ना करके थोड़ा सा कर्व दे दिया। इसलिए अब आप देखेंगे कई बार एयर स्प्रिंग्स में कर्व प्लेट होती है टॉप पे और उसके अंदर एयर बेलो होता है। अब ये कर्व प्लेट क्या करती है, एयर बेलो, ये आप मान लीजिए एयर बेलो अंदर की तरफ है, जब गाड़ी ड्रिफ्ट होगी इधर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण, तो इसका ये जो मेटल प्लेट है, ये मेटल प्लेट तो इसकी बोल्स्टर से लगा हुआ है और ये जो रबर वाला पोर्शन का जो बॉटम प्लेट है ये आपका फ्रेम में लगा हुआ है। तो जब ये अब इधर की तरफ ड्रिफ्ट करेगा तो ये मेटल प्लेट इस एरिया को पुश करेगी इधर की तरफ, तो ये क्या होगा, एक एक्स्ट्रा रिजिड इफेक्ट आपको यहाँ से देगा। ये यहाँ इस एरिया को पुश करने के कारण जो ये कर्व का एरिया है आपका, ये इसको रोकने की कोशिश करेगा और ये इसको एक रिएक्टिव फोर्स देगा, जिससे कि लेटरल आपका स्टिफनेस बढ़ जाता है। तो कुल मिला के हमने डिज़ाइन चेंज किया है कि इसका डोम जो है, जो आपका एयर स्प्रिंग का कवर, ऊपर का टॉप कवर है, इसको हमने थोड़ा साइड में शोल्डर दे दिया है। इस शोल्डर देने के कारण क्या हुआ, इसके कारण एक रिस्ट्रिक्शन क्रिएट होता है लेटरल फोर्सेस पे और उसके कारण रिस्ट्रिक्शन जो आपका रेजिस्टेंस है वो बढ़ता जाता है, क्योंकि यहाँ पर कंप्रेस्ड एयर है, उसको आपको दबाना पड़ेगा, इस बेलो को दबाना पड़ेगा, तो आपको रिस्ट्रिक्टिव फोर्स मिलेगी। इसलिए आपको वेरिएबल आपका लेटरल फोर्सेस आपको मिलती है। ये आप देख सकते हैं शोल्डर जिसकी हम बात कर रहे हैं। अब आप देखिए इसके अंदर टग इन किया हुआ है, यहाँ पर रबर इसका यहाँ होगी, तो जब ये इधर की तरफ ड्रिफ्ट होगा, ये आपका इधर की तरफ ड्रिफ्ट होगा टॉप प्लेट, बॉटम प्लेट अगर यहाँ है तो ये टॉप प्लेट सबसे पहले इस रबर को यहाँ से इस एरिया में दबाएगी। जब ये दबाएगी तो उसको एक रिएक्टिव फोर्स यहाँ से मिलेगा जो इसके मूवमेंट को रजिस्ट करेगा, और यही हमें एयर स्प्रिंग में चाहिए। तो दोस्तों एयर स्प्रिंग के बारे में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़ थी जो शेयर करना चाह रहा था। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ये बहुत ही बेसिक चीज़ थी, इसमें हम ज़्यादा टेक्निकल्स में नहीं गए, बट ये आपको जस्ट बताना चाह रहा था कि लीनियर और एक वेरिएबल जो आपका लेटरल फोर्सेस का जो डायग्राम है हम एयर स्प्रिंग में क्यों चाहते हैं, क्या इश्यूज होते हैं और क्यों हम एयर स्प्रिंग के अंदर एक शोल्डर को प्रोवाइड करते हैं। इसके साथ साथ आपने ये भी देखा होगा कि फील्ड में जहाँ पर भी आपका शोल्डर प्रोवाइड नहीं हुआ है, जिन डिज़ाइंस के अंदर आपका यहाँ पर शोल्डर नहीं मिलता है, कई बार आपके पास ऐसी डिज़ाइंस भी होंगी जिसमें सिर्फ टॉप प्लेट होती है और उसके बाद आप देखेंगे सिर्फ बेलो होता है, उस केस में भी देखिएगा आपके फेलियर चांसेस बढ़ गए हैं। और ये कुछ मेक्स में हुआ भी था कि जहाँ पर फेलियर चांसेस इसलिए ज़्यादा हमें मिले क्योंकि इसमें सिर्फ टॉप प्लेट रखी है और देखिए यहाँ पर लिप होती है, यहाँ पर जॉइन रहता है। ये जब ये ड्रिफ्ट होती है तो यहाँ से बहुत ज़्यादा चांसेस हैं ये लीकेज हो जाए, तो यहाँ से एयर लीक होती रहती है। इसलिए हमें हमेशा शोल्डर प्रोवाइड करना चाहिए। इसलिए मोस्ट ऑफ द आजकल वेंडर्स जो भी प्रोवाइड कर रहे हैं स्प्रिंग, उसके अंदर एक शोल्डर का प्रोविजन किया जा रहा है। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। धन्यवाद और जय हिंद।